नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम बात करेंगे e shram card के बारे में। e shram card भारत सरकार द्वारा असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों के लिए शुरू की गई एक योजना है। इस कार्ड के माध्यम से सरकार श्रमिकों को विभिन्न लाभ और सुरक्षा प्रदान करती है। अगर आप एक श्रमिक हैं और आपने e shram card बनवाया है तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस video में हम जानेंगे e shram card से पैसा kaise milega, पैसा लेने के लिए अप्लाई करना होगा या डायरेक्ट बैंक अकाउंट में आएगा पैसा, complete process step by step सब कुछ डिटेल्स में बताने वाला हूँ। वीडियो को अंत तक देखिए। अगर आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक बिना स्किप किए देख लेते हैं तो 101% आपके अकाउंट में e shram card का पैसा आएगा। और दोस्तों, अगर इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिलेगा तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए बताते हैं e shram card का पैसा कैसे मिलता है। सबसे पहले कोई भी ब्राउज़र ओपन करना है और टाइप करना है ई श्रम। टाइप करने के बाद सर्च करना है। उसके बाद सबसे ऊपर वाले लिंक ई श्रम पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही ई श्रम का ऑफिशियल पोर्टल ओपन हो जाता है। आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। आपको नीचे आना है, यहाँ पर देखने को मिलेगा अपडेट, इस पर क्लिक करना है। अपडेट पर क्लिक करते ही नेक्स्ट पेज आएगा। इस पेज में यहाँ पर तीन लाइन देखने को मिलेगा। इस तीन लाइन पर क्लिक करना है। उसके बाद ऑलरेडी रजिस्टर्ड पर क्लिक करना है। उसके बाद अपडेट प्रोफाइल यूजिंग आधार पर क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर डालना है। इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में डालना है और सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, ओटीपी यहाँ पर डालना है और सबमिट पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आधार नंबर डालना है। यहाँ से ओटीपी को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में डालना है और सबमिट पर क्लिक करना है। आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर ओटीपी आएगा। ओटीपी यहाँ पर डालना है और वैलिडेट पर क्लिक करना है। वैलिडेट पर क्लिक करते ही आधार कार्ड का डिटेल्स ओपन हो जाता है। यहाँ पर देखने को मिलेगा अपडेट ई के वाई सी इंफॉर्मेशन, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर देखने को मिलेगा एक बॉक्स, इस पर भूल कर भी टिक आउट मत करना, नहीं तो e shram card डिलीट हो जाएगा। तो चलिए हम अपडेट ई के वाई सी के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। क्लिक करते ही नेक्स्ट पेज आएगा। इस पेज में तीन ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पर देखने को मिलेगा फाइंड एलिजिबल स्कीम, यहाँ पर देखने को मिलेगा डाउनलोड यूएन कार्ड। आपको डाउनलोड यूएएन कार्ड पर क्लिक करना है। यहाँ पर गवर्नमेंट का सिक्स कैटेगरी का स्कीम देखने को मिल जाएगा।
अब यहाँ पर उन लोगों को ध्यान देना है जो कमेंट बॉक्स में कह रहे थे e shram card से पैसा kaise milega। तो चलिए इस video में हम दिखाने वाले हैं e shram card से पैसा kaise milega, उसके लिए कैसे अप्लाई करना है, क्या इसका प्रोसेस है, सब कुछ डिटेल्स में बताने वाला हूँ और स्टेप बाय स्टेप दिखाने वाला हूँ। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा फाइंड एलिजिबल स्कीम, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ से सबसे पहले आपको सेलेक्ट करना है एम्प्लॉयड हैं या अनएम्प्लॉयड, यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है। बीपीएल यूजर हैं या नहीं, अगर बीपीएल यूजर हैं तो यस को सेलेक्ट करना है, नहीं तो नो को सेलेक्ट करना है। यहाँ पर जो भी कुछ पूछा जाएगा उसे सेलेक्ट करना है। उसके बाद गेट स्कीम पर क्लिक करना है। गेट स्कीम पर क्लिक करते ही नेक्स्ट पेज आएगा। आपके लिए जो भी स्कीम अवेलेबल होगा यहाँ पर देखने को मिल जाएगा और यहीं से आप अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों, बहुत से लोग ये भी कमेंट कर रहे थे कि हम e shram card बनवा लिए हैं फिर भी हम बेरोज़गार हैं, तो उसके लिए एक ऑप्शन जारी किया गया है लुकिंग फॉर ये जॉब। अगर आपको जॉब की ज़रूरत है तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही एनसीएस का पोर्टल ओपन हो जाता है। आपको इस पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद जो भी जॉब अवेलेबल होगा आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आप कुछ काम या स्किल सीखना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा लुकिंग फॉर स्किल, इस पर आपको क्लिक करना है, यस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आप स्किल के पोर्टल पर आ जाएंगे। यहाँ से आपको आवेदन करना होगा। अगर आप इसमें आवेदन कर देते हैं तो गवर्नमेंट के तरफ से आपको एकदम फ्री में स्किल सिखाया जाएगा और काम सिखाया जाएगा। जैसे ही आप काम सीख लेंगे गवर्नमेंट के तरफ से आपको एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा और उस सर्टिफिकेट से आपको एक जॉब मिल जाएगा। और दोस्तों, अगर आप गवर्नमेंट से तीन हज़ार रुपये का पेंशन लेना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा इनरोल फॉर पेंशन, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद क्लिक here के ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना के लिए आवेदन करना होगा। इस योजना का आवेदन कैसे किया जाता है अगर आप जानना चाहते हैं तो कमेंट करके बताएं। और दोस्तों, जो लोग ये कमेंट कर रहे थे कि e shram card से पैसा kaise milega, तो दोस्तों मैं बताना चाहता हूँ कि e shram card से डायरेक्ट पैसा नहीं मिलता है। उसके लिए आपको इस प्रकार से योजना के लिए आवेदन करना होगा और जो भी गवर्नमेंट का स्कीम होगा उस स्कीम का बेनिफिट दिया जाएगा।